दोस्तो जब भी बात आती है हमारी phone security को लेकर तो हम सबसे ज़दा भरोसा हमारी fingerprint scanner वह रगते हैं लेकिन कई बार हमें इसे phone बाय कर लेते हैं जिनका fingerprint scanner या तो सही से काम ने कर पाता या तो हमारी हलके से touch में भी हमारा phone open हो जाता है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे किफ कौन से फिंगर्प्रिंट स्कैनर सबसे दाता बेस्ट होते साथ ही साथ आपको कौन सा बाई करना चाहिए So Hello and Welcome दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्त इस चैनल का होस्ट महुम्मद साबिर आप देख रहें यूट्यूब चैनल दाई जो टेक शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी के दोस्तो वर्ल्ड का सबसे पहला फिंगर्प्रिंट स्कैनर वाला फून मोटरोला की तरफ से आया था जिसका नाम था ईट्रिक्स जो की 2011 में लाँच हुआ था लेकिन इसका फिंगर्प्रिंट स्कैनर इतना सी क्याँपयर नहीं थे बांध में लाउंच हुए आईफोन पाइफ एस में यह फिंगर्प्रिंट स्कैनर बहुत ज्यादा इंप्रोव होके आया है जो की 2013 में लाँज हुआ था आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि fingerprint scanner कैसे work करता है साथ ही साथ कौन सा fingerprint scanner आपके लिए best होता है लेकिन पहले बात करते हैं fingerprint के types के बारे में basically दोस्तों fingerprint तीन types के होते है जो के arch, loop और fold में होते है पहले की बात करते हैं जो के arch होता है arch fingerprint में pattern एक तरफ से start होता है और finger के center में tip तक जाता है फिर same नीचे वैसे ही आजाता है बात करते हैं loop fingerprint के बारे में यह आपके finger के एक तरफ से start होता है और बीच तक आता है फिर वापस घूम कर दूसरी तरफ आजाता है बात करते है whole fingerprint के बारे में ये pattern आपकी finger के center से start होता है और गोलाई में दीरे-दीरे बड़ा होते जाता है साथी साथ इसका end आपकी finger के नीचे की तरफ होता है तो ये तो थे fingerprints के types बट fingerprints हर इंसान के अलग-अलग होते है ये आपके genetics और DNA पे depend होते है आना आप phone में password use करते है पर password guess करना easy होता है वही बात करें fingerprint की तो ये कभी same नहीं होते साथी साथ secure होते है दोस्तो basically हम दो types के fingerprint scanner यूज़ करते है एक होता है optical दूसरा होता है capacitive बात करते है optical scanner के बारे में starting में जब आपनी fingers phone के security के लिए add करने जाते है तो scanner आपकी fingers में ridges और values के points दोंटा है ridges मतलब की आपकी skin के उभार और values मतलब आपके skin में गड़े या गहराईया जैसे के आपकी fingers पर दिखते है scanner आपकी fingers में ridges और values का एक map बना लेता है साथ ही साथ यह कई बार जब आप उस पर tap करते है अपनी fingers एड़ करने के लिए उन सारी click QE kicks का एक merge map बनाता है जिसकी वज़े से आप next time जब इस पर tap करते हैं optical scanner इतने secure नहीं होते साथ ही साथ यह आपके fingers की सिर्फ clicks लेके उनको merge करके एक map बनाते है जिससे की आपकी fingerprints की copy लेना बहुत आसान हो जाता है और कोई भी copy लेके आपकी fingerprints की आपका phone unlock कर सकता है अब बात करते है capacity scanner की capacity scanner में micro conductor लगे होते है जो की आपकी fingers के ridges और valleys में height का difference लेता है मतलब की जहां ridges होती है उभार होता है वहाँ के conductors off रखता है और जहां valleys मतलब गहराई होती है आपकी skin में आपकी finger पे वहाँ के conductors on रखता है और इनका एक दूरी से point to point map बना लेता है जिससे की जब भी आप अगली बार अपनी finger आपने phone को unlock करने के लिए लगाते है तो ये आपकी finger को उस map के साथ match करता है अगर ये finger match हो जाती है तो आपका phone unlock हो जाता है अगर नहीं होती तो आपका phone unlock नहीं होता basically ये सबसे ज़दा secure fingerprint scanner होता है तो उमीद है दोस्तो आपको इस वीडियो से समझ में आ गया होंगा कि कौन से fingerprint scanner कैसे work करते है साथ ही साथ कौन सा fingerprint scanner आपके लिए बहतर है तो उमीद है दोस्तो आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होंगी पसंद आई है तो ज़रू से इस वीडियो को like कीजिए साथी साथ अपने comment कीजिए और वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ share भी कीजिए तो मिलते हैं नहीं और exciting वीडियो में दिल में हो कोई बात तो बने रहों मेरे साथ Till then I have a good day and always keep smiling THANK YOU GUYS